क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे भूल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना है kheer तो हमने lauki और sabudana को मिला के बना के तैयार किया। बहुत ही टेस्टी बनने वाली kheer है। आप कोई व्रत उपवास रखते हो तो इसको एक बार इस तरह आप kheer बना लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आप इसको लंच, ब्रेकफास्ट, डिनर किसी समय बना के तैयार कर सकते हैं। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलके बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए बहुत थोड़ी सामग्री जो इस तरह की है। खीर बनाने जा रहे हैं उसके लिए सबसे पहले हमने sabudana को भिगो के तैयार कर लेना है। इसके लिए हमने आधी कटोरी sabudana लिया है, जिसको दो से तीन बार अच्छी तरह से पानी से धुल के साफ़ कर लेंगे। इसके लिए एक बड़ा बर्तन ले लिया, इसके अंदर पूरे sabudana को डाल देते हैं। दो बार अच्छी तरह से पानी से धुल के साफ़ कर लेते हैं। इस तरह sabudana को धुल के हमने साफ़ कर लिया दो बार। अब इसके अंदर एक से डेढ़ कटोरी पानी को डाल देते हैं और तीन से चार घंटे के लिए इसको एक प्लेट की सहायता से ढक के छोड़ देते हैं। एक हमने lauki ले ली, छोटी साइज़ की lauki, जिसके द्वारा kheer को बना के तैयार करेंगे। मार्केट से लाने के बाद सबसे पहले दो से तीन पानी से अच्छी तरह से हमने lauki को धुल के साफ़ कर लिया था। अब साफ़ करने के बाद इस lauki के बाहरी छिकले को हमने निकाल देना है। इस तरह देखिए lauki के बाहरी छिकले को हमने निकाल के साफ़ कर लिया। साफ़ करने के बाद इसके ऊपर वाले डंठल और नीचे वाले डंठल को काट देते हैं और काटने के बाद lauki को बीज से भी काट के तैयार कर लेते हैं। इस तरह lauki को हमने काट लिया, जो बीज वाला हिस्सा होता है पूरे बीज वाले हिस्से को निकाल देते हैं। इसको बनाने के लिए बीज वाले हिस्से को पूरी तरह से हमने साफ़ कर लेना है, इसके अंदर कोई बीज ना रहे। इस तरह से lauki को हमने साफ़ करके तैयार कर लेना। इस तरह देखिए पूरी lauki को हमने साफ़ कर लिया। साफ़ करने के बाद इसको एक से दो पानी से अच्छी तरह से धुल के इसको हमने साफ़ कर लिया। अब एक कद्दूकस ले लेते हैं जिसके द्वारा इस lauki को घिस के हमने तैयार कर लेना है। इस तरह पूरी lauki को हमने घिस के तैयार कर लेना। बहुत आसानी से lauki घिस जाती है और झटपट तैयार हो जाती है। इस तरह देखिए पूरी lauki तैयार हो गई है। हमने एक कढ़ाई रख दी, कढ़ाई गर्म हो गई, इसके अंदर एक टेबलस्पून देसी घी को डाल दिया। घी अच्छी तरह से मेल्ट हो गया। अब जो हमने lauki घिस के रखी पूरी lauki को इसके अंदर डाल देते हैं। इसको घी के साथ हमने अच्छी तरह से मिला लेना है क्योंकि lauki में बहुत अधिक मात्रा में पानी होता है। अलग से इसके अंदर हमने कोई पानी नहीं डालना। गैस की फ्लेम को लो और मीडियम रखते हैं। इसको ढक के करीब चार से पाँच मिनट तक पका के तैयार करना है। पकते हुए लगभग पाँच मिनट हो गया। इतना ही lauki को हमने पका के तैयार करना था। lauki के अंदर एक लीटर फुल फैट क्रीम वाला दूध है। इस पूरे दूध को इसके अंदर डाल देते हैं। डालने के बाद अच्छी तरह से lauki के अंदर मिला देते हैं। मिलाने के बाद जो हमने sabudana को भिगो के रखा था उसको भीगे हुए लगभग तीन घंटे हो। इस तरह sabudana भीग के तैयार हो गया। पूरे sabudana को इसके अंदर डाल देते हैं। डालने के बाद चलाते हुए उबाल आने तक इस lauki को और sabudana को हमने पका के तैयार कर लेना है। ये पकता जाता है वैसे वैसे गाढ़ा होता जाता है। और इस तरह देखिए इसके अंदर उबाल आ गया, बीच में इसको हमने छोड़ा नहीं था। चलाते हुए इसको पका लेना। गैस की फ्लेम को लो कर देते हैं। अब इस तरह देखिए पकते हुए लगभग पाँच मिनट हो गया, काफ़ी ये गाढ़ा हो गया। इसी तरह का हमने kheer को बना के तैयार करना था। उबाल आने के बाद करीब पाँच से छः मिनट तक kheer को हमने इस तरह से पका के तैयार किया।
अब इसके अंदर आधी कटोरी हमने चीनी को डाल दिया। ग्राम में देखा जाएगा तो लगभग 100 से सवा सौ ग्राम के करीब ही चीनी है। पूरी चीनी को इसके अंदर डाल देते हैं। डालने के बाद अच्छी तरह से इसको हमने मिला लिया। मिलाने के बाद करीब पाँच से छः हमने इलायची ली। इस तरह हमने इलायची का पाउडर बना के तैयार कर लिया। इस पूरे पाउडर को इसके अंदर डाल देते हैं। डालने के बाद इसको भी अच्छी तरह से हमने मिला लेना है। तो इलायची का फ्लेवर इसके अंदर अच्छी तरह से घुल गया है। अब इसको हमने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। बंद करने के बाद इसको पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं। पाँच मिनट बाद देखिए इतनी गाढ़ी एकदम रबड़ी जैसी खीर बन के तैयार हुई है। अब इसके अंदर हमने ड्राई फ्रूट को डाल देना है। दो टेबलस्पून हमने किशमिश ली, आठ से दस बादाम लिए जिसको बारीक काट के तैयार किया, आठ से दस काजू हमने बारीक काट के तैयार किया। पूरे ड्राई फ्रूट को इसके अंदर डाल देते हैं। डाल के अच्छी तरह से इसको मिला लेते हैं। इसको हमने बोल के अंदर निकाल लेना। आप अपने परिवार के साथ इसके स्वाद का आनंद लीजिए। बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी खीर बन के तैयार हुई है। आप बिना व्रत के भी इसको बना के तैयार कर सकते हैं। ऊपर हमने थोड़े से पिस्ता के कतरन रख दिए और इस तरह देखिए हेल्दी और टेस्टी खीर बन के तैयार हो गई। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती, वीडियो पसंद आती तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए। और मुझे कमेंट करके बताइएगा इस तरह आपने साबूदाना और lauki खीर बनाई तो आपको कैसी लगी। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा ये वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलते हैं अपनी नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। shweta paak kala, बाय दोस्तों एंड टेक केयर।